Hello everyone, this is Sumit Kumar. और अब मैं कुछ जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं उनका मैं सॉल्यूशन दे रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ क्वेश्चंस में हाइपोथेसिस मिस करे हैं तो आप प्लीज मेरे को करेक्ट कर सकते हो, ठीक है? क्योंकि जो स्टूडेंट्स को याद था उन्होंने ऐसा लिख के जो मुझे दिया है वही मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि कुछ करेक्शन और चाहिए इस क्वेश्चन में, please you are most welcome, ठीक है? तो चलो बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं, ठीक? देखो ये क्वेश्चन पहला, ओके। तो क्वेश्चन क्या है? ई जो सेट है आपका, ई दिया हुआ है रैशनल नंबर के साथ जीरो वन का इंटरसेक्शन, तो पूछा जा रहा है ई कॉम्पैक्ट है कि नहीं क्यू में, राइट? इसको कैसे अप्रोच करोगे? तो, तो गिवन क्या क्या है आपने दिया हुआ है रैशनल्स जो जीरो वन के बीच में है, इसके बारे में पूछा जा रहा है कि ये सेट कॉम्पैक्ट होता है कि नहीं क्यू में, ये पूछा जा रहा है। कैसे आप सोचोगे? तो रिकॉल how to think, कैसे हम लोग सोचे, ओके, क्या हमारा थॉट प्रोसेस हो। तो पहले एक चीज आप देखो, इन जनरल, इन जनरल, ठीक है, in general just you should recall कि अगर आपके पास कोई भी, कोई भी जनरली आप किसी मैट्रिक्स स्पेस में काम करते हो, मैट्रिक्स स्पेस है उसका कोई सब स्पेस है, मतलब उसका कोई सबसेट है, उसमें वही मैट्रिक आ रही है, तो उसका कॉम्पैक्ट सबसेट्स वही होगा जहाँ पे एक्स में जो भी आप अपना मतलब रिलेटिव के सेंस में जो बोला जाता है, सेम चीज है। Anyway let me write it, if X is a metric space and Y is a subspace of X, okay, then the subset E of Y is compact in Y if and only if E is compact in X. Simple. Y के सबसेट्स, Y, Y के पास जो है वो सबस्पेस टोपोलॉजी, ओके, मतलब X में जो ओपन सेट्स हैं, X में जो मैट्रिक है वही मैट्रिक आप यहाँ पे भी डाल रहे हो Y में, तो सब स्पेस ओपन बहुत कुछ ब्ला ब्ला चीजें होती हैं, गिव that, आप ऐसे क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हो सिंपली, तो हो गया। अब यहाँ पर क्या आइडेंटिफाई हो रहा है, right? Here they are talking about E is here your Q intersection zero one. अब ये बातचीत हो रहा है Q के अंदर, ये आपका Y है, ठीक है। अब यहाँ पर X क्या है, R है, तो so E is compact in Q if and only E is compact in R. अच्छा, अब इसके लिए तो इतना तो आप प्रूफ कर ही सकते हो, राइट? इतना तो आप इसको प्रूफ कर ही सकते हो। Why?
At least you can prove it, ठीक है। So and compact subsets in R with usual metric is closed and bounded, but here, here यहाँ जो E है आपका वो आपका सेट इंटरसेक्शन, ये जो आप अपना जीरो वन हो रहा है ये है, ये बाउंडेड तो है बट नॉट क्लोज्ड। E का क्लोजर आप लोगे Q intersection zero one, of course in R it will be zero one in R, ठीक है। सो ये आ गया। अब ये ऐसा क्यों आया, ये भी आपके लिए एक्सरसाइज है, ठीक है। क्वेश्चन ना बने हड़बड़ाना नहीं है दोस्त, ओके, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आएगा जाएगा, कॉन्सेप्ट आपको समझना है कि क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे ई का क्लोजर आप लोगे जीरो में तो ये आएगा वाई, ठीक है। इसको आराम से आराम से रिलैक्स होके बनाना है, बहुत ज्यादा पैनिक नहीं होना है, ठीक है। इसलिए मैं बहुत डीपली चीजों पे नहीं जा रहा, तो कम से कम आपको पता होना चाहिए क्लोजर ऑफ अ सेट क्या होता है, नहीं होता है। मैं क्या बताया पहले जो एग्जाम रिव्यू था, आपका एग्जाम जैसा भी गया है ना, इट्स ओके, कंप्लीटली फाइन, आप मत उसको टेंशन लो, जो हो गया सो हो गया। अब देखो कि क्या सुधार आप कर सकते हो आने, आने वाला एग्जाम्स के लिए, या आना आपका जो भी फ्यूचर हो उस पर ध्यान देना आपको, ठीक है। रिलैक्स रहो, चिल मारो लाइफ में, ठीक है। So E closure equal to this and that is not equal to E, so E is not closed in R, so imply E is not compact, hence E is not compact in Q. Okay, that's done. So the statement is, तो यह जहां तक इस स्टेटमेंट की बात है कि सर ये स्टेटमेंट को क्या हम लोग बोलें, अब आंसर तो आपके सामने आ गया, राइट। इसको क्या बोलना है हम लोग को, कुछ नहीं बोलना है भाई, तुम बोलने लायक रहे ही नहीं कुछ, फॉल्स हो, जबरदस्त तरीके से फॉल्स हो, ठीक है। तो ऐसे देखना है। तो इसीलिए मैं ये जो भी सॉल्यूशन दे रहा हूँ, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि थोड़ा बहुत आप लोग को चीज़ें पता होंगी, और किसी भी स्टूडेंट्स को जो बीएससी लेवल पे हैं या एमएससी फर्स्ट ईयर में है या सेकेंड ईयर में, नहीं बैकग्राउंड उस टाइप का अच्छा रहा है, अपने आप को कोसो मत, अपने आप को ह्यूमिलेट मत करो, समझ में आया ना। नहीं सीखा है ठीक है, सीखना चाहिए, आना चाहिए, उसको आप एक्सक्यूज मत बनाओ। लेकिन हाँ, नहीं पढ़ा पहले या उस टाइप का नहीं कुछ चीजें बन पाई बात, it's okay, it's completely fine. अब बात आपको बनाना है कि नहीं बनाना है ये आपको सोचना है, ओके। थोड़ा सा हिम्मत रखो, अपने अंदर विश्वास रखो और थोड़ा सा इज्जत दो अपने आप को और मैथ को भी, और आगे बढ़ो। जो गलतियां हुई हैं उसको नज़रअंदाज मत करो, उस पर काम करो और उसमें कुछ सुधार की ज़रूरत हो, आपको लगे कि हाँ मुझे एक मेंटरशिप, एक गाइडेंस की ज़रूरत है, यहाँ जुड़ सकते हो। हमारे यहाँ रेगुलर बैचेस रहती हैं, चाहे आप जो भी एग्जाम देना चाहते हो, चाहे आने वाला ISI हो, IITJAM हो, गेट हो, रेगुलर बैचेस हो, या फिर जो भी मैथ्स में, और इससे भी इम्पोर्टेंट मैथ्स में अगर हंसना खेलना रोना सब चाहते हो मैथ्स को लेके, एकदम जुड़ो, खुश रहो, है ना। एट द एंड खुशी इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि इस एग्जाम में पूरा का पूरा बन भी गया तो बहुत खुश हो रहे हैं। मैथ्स बोले नहीं, इसके बियॉन्ड होता है एग्जाम के बाद, लेकिन हाँ एग्जाम अच्छा जाना चाहिए आपका, ठीक है। तो नहीं भी गया डोंट बी पैनिक, ठीक है। चलो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे, है ना, नेक्स्ट वीडियो की तरफ। यहीं पे इसको हम लोग स्टॉप करते हैं।